ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है और आप हमारी चैनल अनपुर्णा फूड्स और दिवाइन मंत्रा भी जरूर देखेगा अच्छा रगएगा आपको और इस दिवाली पर मैं आपको आठ पूट के बताने जा रहा हूँ जो कोई बैकफायर नहीं होगा इससे आपको 100% फायदा होगा और लक्ष्मी का बहुत फायदा होगा माला माल हो जाएंगे देखें दिवाली हिंदूओं का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है लोग इस दिन का साल भर से इंतिजार करते है इस दिन कुछ लोग दिवाली के टूटके को अपना कर जहां माला माल हो जाते है वहीं अपनी किस्मत के सितारे बुलंद करने का हर प्रयास करते हैं लोग हर समभ प्रयास करते हैं तो चलिए हम आपको कुछ दिवाली के टूटके बताते हैं जिनें अपनाने के बाद आप भी माला माल होंगे और ये निश्यत है क्योंकि देखिए सारी चीदें हमारे धर्म से जुड़ा हुआ है हमारे साथ से जुड़ा हुआ है ये अंद्विस्वास नहीं है देखिए दिवाली के दिन बेल, तुलसी और पीपल के पेड़ के नीचे तेल का दिया जलाने से मालक्षमी की किरपा बनती है इसके साथ ही आपके घर में धन बैवव की वर्षा होती है आपको ध्यान रखना है कि दीपक जलाते से मैं पीछे मुड़ कर मत देखिए पिर दिवाली के दिन घर के सभी कोनों और चौराहों पर दीपक जलाने से मालक्षमी पर सन्व होती है वहीं आपको धन मिलने के सभी रास्ते अपने आप खुल जाते हैं दिवाली से साथ दिन पहले नारियल को घर के मंदिर में कलावे में बांद कर रखें और दिवाली के दिन इसकी पूजा करने के पश्चात इसे प्रवाही जल में बहा दीजिए इससे मालक्षमी का आपके घर में वास होगा पर इन्वेज दिवी तो साथ दिन नहीं रहा है विससे तीन दिनी रहा है फिर महालक्षमी का मंत्र आपको बता देता हूँ ओम श्रिम रिम श्रिम कमले कमलाले परसिद्द परसिद्द ओम श्रिम रिम स्रीम महालक्षमे नमा इस मंत्र का जाप आपको करना है इस मंत्र का उद्देश सम्मधित देवी देवता को परसंद करना होता है ताकि ये देवी देवताओं की किरपा आप पर बनी रहे इसके साथ ही आप रिंड मुक्त भी हो जाते है दीपावली के दिन किसी जरूरत मंद, दिव्यांग या फिर गरीब वैक्ति को भरपिट भूजन करेए इससे आपके घर के सभी दुख कलेश कुछी पल में दूर हो जाएगी फिर गाय का मुत्र गाय के मुत्र से घर की सफाई करें इससे आपके घर में मوجود सभी नकरात्मक शक्तियां दूर हो जाएगी और आपके घर में सुक समिद्धी आएगी सास्तु में गाय के मुत्र को बहुत ही पुवित्र माना गया है फिर दिवाली तोटके के लिए फिटकिरी बहुत ही अचुक और असरदार मानी जाती है फिटकिरी का एक टुकुड़ा लेकर घर के सभी कुनों में असपर्श कराए है इसके बाद इसे उत्तर दिशा में किसी चौराहे पर फिक दें और पीछे मुड़ कर नहीं लगें ध्यान रखें कि इसे किसी से भूल कर भी शेयर न करें नहीं तो ये असरदार तुटका बेअसर हो जाएगा फिर दिपावली के दिन घर में अखंड जोद जलाएं अखंड जोद से मा लक्ष्म पर सन होती है और अपने भक्तों पर अपने किरपा दिश्टी बनाए रखती है तो ये मैंने आपको आठ चीजे बताई और आप इसे कीजिए और अंद्रे पिशंट आपको इस सिलाव होगा या होगा बहुत बड़ा दिन होता है दिवाली का दिन हर दिन जो भी तथे वारत हो उसका अपना महत होता है और उसके बहुत साइँ ठूटके होते हैं तुटके क्या ये एक तरह से भगवान को खुश करने वाली बात है आप जैसे भी खुश करें तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए धन्यवाद